तो आज हम बनाएँगे हमारे देश का सभी का फेवरेट स्ट्रीट फ़ूड यानी कि Pani puri, gupchup, पुचका। कई जगह पर इसका कितने नाम है मत पूछिए, पर टेस्टी भी उतना लगता है। तो आज हम बिल्कुल ठेले वाली परफेक्ट Pani puri यानी कि गुपचुप बनाने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। मैं यहाँ पर ले रही हूँ दो कप सूजी। दो कप सूजी में मैं यहाँ पर दो टेबलस्पून के करीब डाल रही हूँ मैदा। ज़्यादा नहीं डालना है। अब हम इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। दो कप सूजी में यानी कि हाफ कप हम मैदा ही डालेंगे और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब हम इसमें गर्म पानी डालेंगे। थोड़ा सा ही हम इसमें खाने वाले सोडा डाल देते हैं और एक चुटकी भर ही डालेंगे। अब हम इसमें गर्म पानी डालकर इसका एक डो रेडी करेंगे। डो हमारा थोड़ा सा टाइट होना ज़रूरी है। इस तरीके से हम इसे अच्छे से गूंथ लेते हैं पहले। पर हमारा डो बनकर रेडी हो चुके हैं। तो अब हम क्या करेंगे ना, इसे रेस्ट भी पाना बहुत ज़रूरी है। तो इसीलिए हम इसे गीले कपड़े के साथ कवर करके आधा घंटे के लिए रेस्ट पे छोड़ देते हैं। उसी बीच हमारा Pani puri का मेन आइटम को हम रेडी कर लेते हैं, यानी कि Pani puri का पानी। आज हम पुदीना पानी बनाने वाले हैं। मैं यहाँ पर एक मुट्ठी भर के पुदीना ले रही हूँ और इससे थोड़ा सा कम धनिया, एक टुकड़ा अदरक और दो ग्रीन चिली, स्वाद अनुसार नमक और हाफ लेमन को हम इसमें स्क्वीज करके इसका एक स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। पर इमली को गर्म पानी में भिगो के रखी थी, इसका सारा सीड्स अलग करने के बाद इस पल्प को हम एक बर्तन में डाल देंगे और इसमें हमने जो पुदीना का चटनी बनाया था ना, उसी चटनी को डाल देते हैं और इसमें हम दो से तीन कप पानी ऐड करेंगे। हम इसमें डालेंगे काला नमक, थोड़ा सा हींग पाउडर और भुना हुआ जीरा और सूखी लाल मिर्च का पाउडर और इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। मैं यहाँ पर थोड़ा सा लेमन को स्लाइस में कट करके डाल रही हूँ। अब आपका Pani puri का परफेक्ट पानी बिल्कुल रेडी हो चुके हैं दोस्तों। इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद इसे हम कवर करके फ्रिज में रख लेते हैं थोड़ा सा ठंडा होने के लिए। ठंडा होने से इसका टेस्ट और भी ज़्यादा अच्छा लगेगा। बिल्कुल परफेक्ट पानी है दोस्तों, ज़रूर एक बार ट्राई करना और मुझे कमेंट करना इसका टेस्ट आपको कैसा लगा। तो चलते हैं डो की तरफ। यहाँ पर हमारा डो भी परफेक्टली रेडी हो चुके हैं। तो इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं, यानी कि अच्छे से नीड कर लेते हैं इसे। आप चाहे तो छोटी छोटी लोइयाँ निकाल कर पूरी बेल सकते हो या फिर इस तरीके से बड़े बड़े लोइयाँ निकाल कर इसे अच्छे से बेल लेना। हमें रोटी ज़्यादा पतला या फिर ज़्यादा मोटा बिल्कुल भी नहीं चाहिए। आप अपने मनपसंद की किसी भी शेप में काट सकते हो, यानी कि साइज आप चाहे तो छोटे साइज़ भी कर सकते हो या फिर बड़े साइज कर सकते हो। इस तरीके से कोई भी ग्लास या फिर कोई भी साफ जैसा ले लेना और इसे आप इस तरीके से कट कर लेना। ये थोड़ी सी आसान रहता है इसीलिए, नहीं तो आप छोटे छोटे लोइयाँ बनाकर भी बेल सकते हो।
सारे पूरियों को पहले आप बेल लेना अच्छे से, उसके बाद एक रुखा हुआ टॉवल या फिर रुखा हुआ कपड़े में आप इस तरीके से अरेंज कर लेना। इसे भी थोड़ी देर आराम की ज़रूरत है, जैसे कि हमें आराम की ज़रूरत है। इस तरीके से आप सारे पूरियों को अरेंज कर लेना। अगर आपको भी pani puri पसंद है, यानी कि gupchup पसंद है, मुझे ज़रूर कमेंट करना। अगर पसंद है please like share and subscribe करके जाना। इस तरीके से हमारा सारे पूरियाँ बनकर रेडी हो चुके हैं। उसके ऊपर हम और एक गीले टॉवल से इसे कवर कर लेते हैं। यहाँ पर हमारा तेल भी अच्छे से गर्म हो चुके हैं। तेल का हीट हम मीडियम ही रखेंगे। एक के बाद एक पूड़ियाँ डालकर इसे हम कुछ इस तरीके से पहले प्रेस करते जाएँगे, नहीं तो ये अच्छे से नहीं फूलेगा। जब एक पूरी अच्छे से फूल जाए ना, उसके बाद आप इसे साइड कर लेना और इसे पकने के लिए छोड़ देना। दूसरी पूरी डालकर इसे इस तरह से टैप टैप करना। ऐसा करने से हमारा पूरी बहुत अच्छे से फूलेगा। आप देख सकते हो हमारे सारे पूरियाँ अच्छे से फूल रहे हैं। जो कोई इसका बिज़नेस करते हैं ना, वो अच्छे से हैबिचुएटेड हो चुके होंगे, इसलिए वो जल्द जल्द बना रहे होंगे, एक साथ सारे डालकर बना रहे होंगे। हमें तो प्रैक्टिस नहीं है, इसीलिए हम एक के बाद एक डालकर इसे इस तरीके से टैप टैप करते हुए ही फुलाते जाएँगे और इसे हम साइड कर देंगे। ये थोड़ा सा ब्राउन होने तक, यानी कि क्रिस्पी होने तक। आप देख सकते हो मैं बिल्कुल वीडियो कट नहीं कर रही हूँ। आप देख सकते हो कितने अच्छे से पूरियाँ फूल रहे हैं और उतने अच्छे से क्रिस्पी भी बन रहे हैं दोस्तों। एक बार ज़रूर ट्राई करना और मुझे बताना सच में बना है या नहीं। इस तरीके से हम सारे पूरियों को रेडी कर लेंगे। हमारा पानी भी रेडी हो चुके हैं और पूरी भी रेडी हो चुके हैं। तो चलते हैं आलू मसाला रेडी करने के लिए। पर उससे पहले आप अच्छे से पूरियों को देख लीजिए किस तरीके से मैं इसे टैप टैप करके फुला रही हूँ। बहुत अच्छे से फूलेगा, बहुत ही क्रिस्पी बना है दोस्तों। आप पहले से भी देख चुके हो ये कितनी क्रिस्पी बना है। और इसी तरह से ही हम सारे पूड़ियों को ब्राउन होने तक के लिए, पकने के लिए छोड़ देते हैं। अब हम सारे पूड़ियों को निकाल कर रख लेंगे। तो चलते हैं आलू मसाला रेडी करने के लिए। मैं यहाँ पर चार से पाँच बॉयल्ड आलू ले रही हूँ और इसे हम अच्छे से स्मैश कर लेते हैं। अब हम इसमें डालेंगे चॉप किया हुआ प्याज, चॉप किया हुआ ग्रीन चिली, चॉप किया हुआ धनिया के पत्ते। मैं यहाँ पर पीनट्स को थोड़ा सा फ्राई करके डाल रही हूँ क्रिस्पीपन ऐड करने के लिए। मैं यहाँ पर सफ़ेद वाला मटर जो होता है ना, वो यूज कर रही हूँ। आप चाहे तो चना भी यूज कर सकते हो। इसे हम अच्छे से बॉईल करके इसमें डालेंगे। अब है मसालों के बारे में यहाँ पर स्वाद अनुसार नमक डाल रही हूँ पहले, क्योंकि नमक के बिना तो सब कुछ अधूरा ही लगता है। नमक के बाद अब हम इसमें डालने वाले हैं भुना हुआ जीरा और रेड चिली पाउडर। जीरा और रेड चिली को हम अच्छे से भूनकर इसमें पाउडर बनाकर डालेंगे। पाउडर ज़्यादा नहीं बनाएँगे, बारीक नहीं बनाएँगे, थोड़ा सा दरदरा रहना चाहिए। और काला नमक डालकर इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं।
आपको कैसा लगा आलू मिक्सचर मुझे ज़रूर बताना। ज़्यादा तामझाम की ज़रूरत नहीं है, सिंपल और ऑथेंटिक ही टेस्टी लगता है। यहाँ पर हमारा आलू मिक्सचर भी रेडी है, Pani puri का पानी रेडी है जो कि होता है बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट, और पूरियाँ भी रेडी है। तो देर किस बात की, तो चलिए आज हम Pani puri पार्टी बनाते हैं। और हमारे पूरियाँ कितना क्रिस्पी बना है आप देख सकते हो। आप, आप मुझे कमेंट करके बताओ कि आप एक साथ कितने Pani puri खा सकते हो। मुझे ज़रूर बताना दोस्तों कमेंट करके, और ज़रूर ट्राई करना। Thanks for watching my channel.